Ajab Chunaav Ki Gajab Kahaani का सफर एनडीटीवी पर जारी है दोस्तों, और आपका साथी अनंत भट्ट एक और कहानी लेकर हाजिर है। देश में इस समय लोकसभा चुनाव चल रहे हैं। देश की दो बड़ी पार्टियां अपने अपने गठबंधन के साथ आमने सामने हैं और ये पार्टियां हैं बीजेपी और कांग्रेस। आज की कहानी इन्हीं के चुनाव चिन्हों से जुड़ी है। चुनाव में दलों के चुनाव निशान का बड़ा महत्व होता है। ये निशान ही पार्टी की पहचान बन जाते हैं। पहले चुनाव से लेकर अब तक चुनाव चिन्हों का महत्व बना हुआ है। ये तो आप सभी जानते हैं कि बीजेपी का निशान कमल है और कांग्रेस का निशान है हाथ का पंजा। लेकिन जब इतिहास के पन्नों को पलटेंगे तो पता चलता है कि हाथ के पंजे और कमल के पीछे लंबा सफर है। तो इसी सफर की दिलचस्प कहानी आपको बताऊंगा। सबसे पहले देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस के चुनाव निशान के सफर की कहानी आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। ये तो सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ बावन में पहला आम चुनाव देश का हुआ था। कांग्रेस का पहला चुनाव चिन्ह दो बैलों की जोड़ी था। कहानी में मोड़ तब आया जब पार्टी दो धड़ों में बंट गई, एक तरफ सिंडिकेट और दूसरी तरफ इंदिरा गांधी का गुट। सिंडिकेट वाला गुट कांग्रेस ओ था और कांग्रेस आर में इंदिरा गांधी थी। इस लड़ाई में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद दो जोड़ी बैल वाला चुनाव चिन्ह फ्रीज हो गया। बाद में चुनाव आयोग ने कांग्रेस ओ को चरखा चलाती महिला वाला निशान दिया। कांग्रेस आर गाय और बछड़ा चुनाव चिन्ह कांग्रेस आर को दिया गया। ये तो इस कहानी का पहला पड़ाव था। ये कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि इस कहानी में आगे एक और मोड़ आया। दरअसल कांग्रेस में टूट की जो कहानी साठ के दशक के आखिर में शुरू हुई थी, वो सत्तर के दशक के आखिर में फिर से दोहराई गई, यानी कांग्रेस में फिर से टूट हो गई। आपको बताएं कि इंदिरा की अगुवाई वाली कांग्रेस को इंडियन नेशनल कांग्रेस के रूप में मान्यता मिली। जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर में Indira Gandhi Indian National Congress की अध्यक्ष चुनी गई। इंदिरा चाहती थी कि गाय और बछड़ा चुनाव चिन्ह उन्हें मिले, लेकिन चुनाव आयोग ने मना कर दिया। फरवरी उन्नीस सौ अठहत्तर में चुनाव आयोग ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को राष्ट्रीय पार्टी के तौर पर मान्यता दी। इंडियन नेशनल कांग्रेस को हाथ का पंजा चुनाव चिन्ह के तौर पर दिया गया और तब से अब तक पंजा ही कांग्रेस का चुनाव चिन्ह है। कांग्रेस की बात तो हो गई, अब बीजेपी के निशान कमल की यात्रा के बारे में भी आपको बताता हूं। इस कहानी का एक सिरा जनसंघ से जुड़ता है। आपको बताया कि उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ को दीपक चुनाव चिन्ह मिला था। उन्नीस सौ सतहत्तर तक जनसंघ इसी चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल कर, उसने किया। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनसंघ का विलय जनता पार्टी में हो गया, बाद में जनता पार्टी का विघटन हो गया। उन्नीस सौ अस्सी में बीजेपी का जन्म हुआ, बीजेपी को कमल निशान मिला।
और इस तरीके से बीजेपी के पास कमल का निशान आया दीपक से होते हुए। तो आपने देखा देश की दो बड़ी पार्टियों के चुनाव चिन्ह का सफर कितने पड़ावों से होकर गुजरा है। वैसे आपको बता दें कि इलेक्शन में चुनाव चिन्ह के इस्तेमाल के पीछे एक बड़ी सोच थी। पहला चुनाव उन्नीस सौ बावन में लड़ा गया था, तब भारत की 20 फीसदी आबादी ही साक्षर थी। ऐसे चुनाव चिन्ह के इस्तेमाल को ऐसे में जरूरी समझा गया और पहले चुनाव से लेकर अब तक चुनाव में भारत में इलेक्शन प्रोसेस में इसका इस्तेमाल चुनाव चिन्ह का हो रहा है और ये इलेक्शन प्रोसेस का अभिन्न हिस्सा बन चुका है।